जय हिंद एवरीवन। मैं ब्रजेंद्र सिंह हिंदी क्वेश्चंस के साथ। जैसा कि कल आपको अनाउंस किया था, आज का टॉपिक आपका रहेगा नाउन पर बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे हम। संज्ञा और संज्ञा के साथ ही वचन, लिंग और कारक, ये क्वेश्चंस रहेंगे। सभी लोग जल्दी से आ जाएं, सेशन का टाइम हो चुका है, सेशन को स्टार्ट किया जाए। आज का टॉपिक है संज्ञा। संज्ञा के बाद संज्ञा के साथ ही वचन, लिंग और कारक, ये क्वेश्चंस रहेंगे आपके। जी रविता साहू जी जय हिंद, देव साहू जी जय हिंद जी, वैशाली जी जय हिंद जी, खुशबू जी जय हिंद। सभी लोग जल्दी से जुड़ते जाएं, सेशन का टाइम हो चुका है, सेशन को स्टार्ट किया जाए। टॉपिक सबको मैंने कल अनाउंस कर दिया था, जैसा कि टॉपिक मालूम होगा सभी को, संज्ञा, वचन, लिंग और कारक, इन पर बेस्ड क्वेश्चन होंगे। जी ब्रजेश जी, वशिष्ठ नारायण जी जय हिंद, Meena Soni ji good morning, good morning Prachi ji good morning ji, Abhishek ji good morning. सभी लोग जुड़ते जाइए, सेशन का टाइम हो चुका है, सेशन स्टार्ट करें। आज का टॉपिक संज्ञा, वचन, लिंग और कारक, ये टॉपिक है हिंदी क्वेश्चंस में। और कल के जो टॉपिक होंगे विशेषण, क्रिया और क्रिया विशेषण, ये तीन टॉपिक रहेंगे कल के लिए। नेक्स्ट डे के लिए विशेषण, क्रिया और क्रिया विशेषण। जी नारायण सिंह जी गुड मॉर्निंग जी, शुभम जी गुड मॉर्निंग, यशवंत जी जय हिंद, good morning Dev Sahu ji good morning जी, सुनील मंसूरी जी जय हिंद। चलिए तो सभी लोग लगभग आ चुके हैं, रेगुलर जो सेशन अटेंड करते हैं सभी लोग आ चुके हैं। सेशन को स्टार्ट किया जाए और हिंदी क्वेश्चंस में आज के टॉपिक का पहला क्वेश्चंस आपके सामने, क्वेश्चन नंबर वन, पहला क्वेश्चंस आपके सामने, भ्राता शब्द का, भ्राता शब्द का भाववाचक शब्द होगा। जी सुहेश सिंह जी गुड मॉर्निंग जी, शशि जी जय हिंद। भ्राता शब्द का भाववाचक संज्ञा शब्द होगा। ऑप्शंस हैं भ्रातृ, पहला ऑप्शन है भ्रातृ, दूसरा ऑप्शन है भ्रातृत्व, भ्रातृत्व, तीसरा ऑप्शन है भ्राताश्री और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं।
भ्राता शब्द का भाववाचक संज्ञा शब्द होगा। भ्राता शब्द का भाववाचक संज्ञा शब्द होगा। पहला ऑप्शन है भ्रातृ, दूसरा ऑप्शन है भ्रातृत्व भ्रातृत्व, तीसरा ऑप्शन है भ्राताश्री और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। जी रूपा जी जय हिंद। खुशबू जी और वशिष्ठ नारायण सिंह जी, यशवंत सागर जी ने आंसर दिया है बी यानी कि भ्रातृत्व। जी गुड मॉर्निंग रोडमल जी, गुड मॉर्निंग। रविता जी ने आंसर दिया हुआ है भ्रातृत्व। रिमेनिंग जो भी लाइव सेशन अटेंड कर रहे हैं आंसर सभी को देना है। सुनल जी, वैशाली जी का आंसर आ रहा है भ्रातृत्व, बी आंसर दे रही हैं। नारायण सिंह जी आंसर दे रहे हैं भ्रातृत्व। अखिलेश आर्य जी भ्रातृत्व आंसर दे रहे हैं। सोनम विश्वकर्मा जी भ्रातृत्व, रूपा जी भ्रातृत्व, अखिलेश आर्य जी आंसर दे रहे हैं भ्रातृत्व। शुभम कश्यप जी भ्रातृत्व आंसर दे रहे हैं। जी अमन जी जय हिंद। वैभव बोहरा जी भ्रातृत्व। ब्रजेश जी आंसर दे रहे हैं भ्राताश्री। देखिए आपने भाववाचक संज्ञा पढ़ा होगा। भाववाचक संज्ञा को हम फॉर्म करते हैं, बनाते हैं। जी अर्जुन सर जी, जी अर्जुन सर जय हिंद, जय हिंद। भाववाचक संज्ञा को बनाया जाता है, फॉर्म किया जाता है, भाववाचक संज्ञा बनती है आपकी। हम बनाते हैं भाववाचक संज्ञा को, जातिवाचक संज्ञा से बनाते हैं, क्रिया से बनाते हैं, विशेषण से भी बनाते हैं, अव्यय से भी बनाते हैं। तो यहाँ पर जो सही आंसर है, भ्राता शब्द का भाववाचक संज्ञा शब्द होगा भ्रातृत्व। भ्रातृत्व सही आंसर है, जिन्होंने भ्रातृत्व आंसर दिया है बिल्कुल करेक्ट आंसर। जी गुड मॉर्निंग नीता जी, अभिषेक जी, नितेश सोनी जी, शशि जी और रिमेनिंग जिन्होंने भी आंसर दिया हुआ है भ्रातृत्व, भ्रातृत्व बिल्कुल सही आंसर है, भ्रातृत्व बिल्कुल क्लियर आंसर है। भ्राता शब्द का सही भाववाचक संज्ञा शब्द होगा भ्रातृत्व। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने। जी पुनीश जी बिल्कुल सही आंसर बी। अगला क्वेश्चन आपके सामने क्वेश्चन है, जिन शब्दों में, जिन शब्दों में किसी प्रकार का विकार या परिवर्तन नहीं होता, जिन शब्दों में किसी प्रकार का विकार या परिवर्तन नहीं होता उन्हें कहते हैं। जिन शब्दों में किसी प्रकार का विकार या परिवर्तन नहीं होता उन्हें कहते हैं। ऑप्शंस हैं धातु, दूसरा ऑप्शन है मूल शब्द, तीसरा ऑप्शन है तत्सम, चौथा ऑप्शन है अव्यय। क्वेश्चन है, जिन शब्दों में किसी प्रकार का विकार या परिवर्तन नहीं होता उन शब्दों को कहते हैं। वशिष्ठ नारायण सिंह जी, यहाँ पर मैंने अविकारी ऑप्शन ही नहीं दिया हुआ है, अविकारी मैंने ऑप्शन नहीं दिया है। खुशबू जी, मैंने अविकारी ऑप्शन नहीं दिया है, जो मैं ऑप्शन दे रहा हूँ उसमें से आंसर देना है। मीना सोनी जी, मैंने अविकारी आंसर नहीं दिया है, ऑप्शंस में ही नहीं है। रूपा जी, अविकारी वर्ड ऑप्शंस में ही नहीं है। आप लोग ऑप्शन से हट करके क्यों जाते हैं? जो मैं क्वेश्चंस कर रहा हूँ और जो मैं ऑप्शंस दे रहा हूँ उसमें से आपको आंसर देना है। रविता जी, मैंने ऑप्शन ही नहीं दिया हुआ है, मैंने ऑप्शन ही नहीं दिया है, इसलिए यहाँ पर जो ऑप्शन दिया जा रहा है उसमें से आंसर दीजिए। ऑप्शन है आपके धातु, मूल शब्द, तत्सम, अव्यय। देव शाहू जी का आंसर आ रहा है अव्यय। रूपा जी आंसर दे रही हैं अव्यय। पुनेश जी आंसर दे रहे हैं अव्यय। वैशाली सोनिया जी अव्यय। रूपा जी आंसर दे रही हैं अव्यय। सोनल मसूरी जी का आंसर आ रहा है अव्यय। रोडमल अहरवार जी आंसर दे रहे हैं मूल शब्द। मीना सोनी जी अव्यय आंसर दे रही हैं। यशवंत सागर जी, अखिलेश झारिया जी, अमन विश्वकर्मा जी, खुशबू ब्राह्मे जी, अखिलेश झारिया जी अव्यय आंसर दे रहे हैं। चलिए आंसर मैं रिलीज करता हूँ। अव्यय इज करेक्ट आंसर, अव्यय सही आंसर है। जिन शब्दों में कोई परिवर्तन ना हो, जिनमें कोई विकार ना हो, उनको अविकारी भी कहते हैं हम। अविकारी के लिए जो शब्द होते हैं आपके लिंग वचन कारक, लिंग वचन और कारक के आधार पर, लिंग वचन कारक और पुरुष के आधार पर जो शब्द परिवर्तित नहीं होते उनको अविकारी कहते हैं। तो यहाँ पर जो शब्द कभी परिवर्तित नहीं होते उनको अविकारी या अव्यय शब्द, यहाँ पर ऑप्शन अव्यय है तो बिल्कुल अव्यय करेक्ट आंसर। जी अर्जुन सर जी, जी अर्जुन सर बिल्कुल सही आंसर है। जी शशि जी बिल्कुल सही आंसर है अव्यय। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्नलिखित शब्दों में से, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द अविकारी शब्द है? निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द अविकारी शब्द है? It's okay खुशबू जी, कोई इशू नहीं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द अविकारी शब्द है? ऑप्शंस हैं आजकल, घोड़ा, नदी, लड़का। आजकल, घोड़ा, नदी, लड़का। निम्नलिखित में से कौन सा अविकारी शब्द है? आजकल, नदी, घोड़ा, लड़का।
Answer fast please. जो भी सेशन को अटेंड कर रहे हैं और जो भी सेशन अटेंड करें सभी को शेयर करना है, वीडियो शेयर करना है। आपके सपोर्ट के कारण ही ये क्लास चल रही है। आपके सपोर्ट के लिए मैं बहुत बहुत थैंकफुल हूँ और बिल्कुल मैं चाहूँगा कि आपका ये जो सपोर्ट मिल रहा है तो वीडियो को भी शेयर किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा। ऑलमोस्ट लोग एक शेयर करने में कोई इशू नहीं है, सभी लोग शेयर कर सकते हैं। हम शेयर कर देंगे तो कोई रुपये पैसे नहीं लगना है और आपके सपोर्ट के कारण ही ये क्लास कंटिन्यूअस है। आप लोग प्लेटफॉर्म पर आते हैं, आंसर्स देते हैं, कंटिन्यूअस क्लास चलती है। आंसर्स आने लगे हैं प्राची जी, वैशाली जी, खुशबू जी, सोनल मसूरी जी, रूपा जी, मीना सोनी जी, आजकल अमन विश्वकर्मा जी आंसर दे रहे हैं आजकल, रविता साहू जी आंसर दे रही हैं आजकल, शाहीन जी का आंसर आ रहा है आजकल, नितेश जी का आंसर आजकल। चलिए तो यहाँ पर मैं बिल्कुल क्लियर करता हूँ, आजकल करेक्ट आंसर है, आजकल करेक्ट आंसर है। देखिए अविकारी शब्द वो शब्द होते हैं जो लिंग, वचन और पुरुष के आधार पर परिवर्तित नहीं होते हैं। आप यहाँ पर देखेंगे जो अदर ऑप्शंस हैं, घोड़ा, यदि हम इसे चेंज करेंगे लिंग के आधार पर तो घोड़ी हो जाएगा। नदी वचन के आधार पर चेंज करेंगे तो नदियाँ हो जाएगा, और लिंग के आधार पर लड़का को चेंज करेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, लड़की हो जाएगा। जी अर्जुन सर जी, अभिषेक साहू जी, रोडमल जी, वशिष्ठ नारायण सिंह जी, आजकल करेक्ट आंसर है। आजकल वो शब्द है जो लिंग, वचन और कारक के आधार पर परिवर्तित नहीं होता, इसलिए यहाँ पर आजकल आपका अविकारी शब्द है। शब्द रचना में विकारी और अविकारी शब्द, ठीक है, शब्द भेद में आपने पढ़ा होगा, रचना के आधार पर, रचना के आधार पर, योग शब्द, रूढ़ शब्द, योग रूढ़ शब्द, उत्पत्ति के आधार पर तत्सम, तद्भव, देशज, विदेशज और शंकर। फिर प्रयोग या प्रयोग आपने देखा होगा, प्रयोग के आधार पर या रूपांतर के आधार पर शब्द के दो भेद होते हैं, विकारी और अविकारी। तो यहाँ पर अविकारी शब्द जो परिवर्तन नहीं होते लिंग, वचन और कारक के अनुसार, उनको हम अविकारी शब्द कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, देश शब्द, देश जी सतीश जी खुश रहें। अगला क्वेश्चन है, देश शब्द संज्ञा के किस रूप में आएगा? देश शब्द संज्ञा के किस रूप में आएगा? ऑप्शंस हैं भाववाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, भाववाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा या समूहवाचक संज्ञा।
जी आदर्श मिश्रा जी जय हिंद, गुड मॉर्निंग। भाव शब्द, यहाँ पर देश शब्द संज्ञा के किस रूप में आएगा? ऑप्शंस हैं भाववाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा, जातिवाचक संज्ञा, समूहवाचक संज्ञा। प्राची जी आंसर दे रही हैं व्यक्तिवाचक संज्ञा। वशिष्ठ नारायण सिंह जी आंसर दे रहे हैं जातिवाचक। यशवंत सागर जी आंसर दे रहे हैं समूहवाचक। खुशबू जी जातिवाचक आंसर दे रही हैं। विनीता जी आंसर दे रही हैं जातिवाचक। मीना जी आंसर दे रही हैं, रूपा जी आंसर दे रही हैं जातिवाचक। अखिलेश जी, आदर्श जी, शुभम जी आंसर दे रहे हैं जातिवाचक। शुभम जी आंसर दे रहे हैं समूहवाचक। शाहीन जी जातिवाचक। देव साहू जी जातिवाचक। सोनम जी आंसर दे रहे हैं समूहवाचक। अभिषेक साहू जी, रविता साहू जी जातिवाचक। सोनल मंसूरी जी जातिवाचक। नितेश सोनी जी जातिवाचक आंसर दे रहे हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं आंसर रिलीज करता हूँ। जातिवाचक बिल्कुल सही आंसर है। देखिए जातिवाचक संज्ञा के कितने भेद होते हैं मालूम होगा सभी को। संज्ञा के पांच भेद होते हैं, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, भाववाचक, पदार्थवाचक। ये सभी लोग जानते हैं। देखिए जाति का मतलब क्या होता है? एक शब्द जो पूरी जाति को परिभाषित करे। देश बोला है हमने, हमने किसी पर्टिकुलर देश का नाम नहीं लिया है। यदि हम भारत बोलते, यदि हम अमेरिका बोलते, यदि हम जापान बोलते, रूस बोलते, चीन बोलते, तो व्यक्तिवाचक। जैसे हम बोलते हैं लड़का, तो लड़का एक जाति है, समस्त लड़कों के लिए वो वर्ड है लड़का। लेकिन हमने बोला राम, श्याम, मोहन, सोनू, मोनू, लल्लू, कल्लू, ये जो भी वर्ड बोले, तो यहाँ पर ये। और समूहवाचक में समूहवाचक जहाँ पर एक समुदाय, एक ग्रुप का बोध हो, सेना है, पुलिस है, गुच्छा है, संघ है, समुदाय है, सभा है, सम्मेलन है, कक्षा है, ये सब आपके क्या है समूहवाचक। यहाँ पर देश किसी समूह को व्यक्त नहीं करता है, देश एक जाति सूचक वर्ड है, जाति सूचक। और यहाँ से हमने कोई पर्टिकुलर देश का यदि नाम लिया तो वो क्या हो जाएगा आपका व्यक्तिवाचक। अर्जुन सर जी समूहवाचक नहीं है। यहाँ पर देश शब्द जाति सूचक शब्द है, जातिवाचक संज्ञा शब्द है, जातिवाचक। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने। निम्न शब्दों में से, निम्न शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द है। निम्न शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द है। ऑप्शंस हैं चांदी, पीतल, लोहा, तांबा। चांदी, पीतल, लोहा, तांबा। निम्न शब्दों में से स्त्रीलिंग शब्द है चांदी, पीतल, लोहा, तांबा।
जी रूपा जी सही बोल रही हैं, संज्ञा के मूल तीन भेद होते हैं और प्रयोग के आधार पर पांच होते हैं। सही बोल रही हैं आप, बिल्कुल सही बोल रही हैं। बेटा किसने बोल दिया ग्रुप में स्टेट साइड वी कैन? देश शब्द बोला है हमने यहाँ पर, कोई समूह नहीं है देश। यहाँ पर इंडिया में राज्यों का संघ है, तो आप क्या समझ रहे हो? क्या मैंने इंडिया बोला है? इंडिया बोलते तो व्यक्ति वाचक हो जाता। शुभम साहू जी आंसर दे रहे हैं चांदी, खुशबू जी चांदी, वशिष्ठ जी चांदी आंसर दे रहे हैं, देव साहू जी चांदी, रूपा जी चांदी आंसर दे रही हैं, सोनल मंसूरी जी चांदी, कुमार उपाध्याय जी चांदी। देखिए पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का कॉन्सेप्ट है, इनके बहुत सारे नियम होते हैं। अधिकांश धातुएं पुल्लिंग होती हैं, कुछ धातुओं को छोड़कर। उनमें से एक धातु है चांदी, और चांदी शब्द स्त्रीलिंग शब्द है। बाकी पीतल, लोहा, तांबा ये सब आपके पुल्लिंग शब्द होते हैं। तो चांदी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। चांदी वैशाली जी, अमन जी, सतीश जी, अभिषेक जी, रोडमल जी, कुणाल जी, शाहीन जी, सभी लोग आंसर दे रहे हैं चांदी, और चांदी इज करेक्ट आंसर. चांदी शब्द स्त्रीलिंग शब्द है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से किसमें, अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से किसमें लिंग के कारण, निम्न में से किसमें लिंग के कारण शब्द रूप में परिवर्तन होता है? निम्न में से किसके कारण, निम्न में से किसमें लिंग के कारण, देखो लिंग के कारण अकॉर्डिंग टू जेंडर, निम्न में से किसमें लिंग के कारण शब्द रूप में परिवर्तन होता है? ऑप्शंस हैं सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और उपरोक्त सभी। सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, उपरोक्त सभी। निम्न में से किसमें लिंग के कारण शब्द रूप में परिवर्तन होता है? सर्वनाम में, विशेषण में, क्रिया में, उपरोक्त सभी में। प्राची जी का आंसर आ रहा है उपरोक्त सभी। अखिलेश झारिया जी बोल रहे हैं लिंग के कारण केवल सर्वनाम के शब्द रूप में परिवर्तन होता है। शाहीन जी का आंसर डी उपरोक्त सभी। शुभम साहू जी बोल रहे हैं केवल विशेषण में। यशवंत सागर जी बोल रहे हैं सभी में। विनीता जी आंसर दे रही हैं केवल क्रिया में। अखिलेश जी आंसर दे रहे हैं केवल सर्वनाम में। मीना सोनी जी आंसर दे रही हैं क्रिया में।
वशिष्ठ जी आंसर दे रहे हैं सभी में, नितेश जी का आंसर सभी में कि लिंग के कारण सभी के शब्द रूपों में परिवर्तन होता है, चाहे वो सर्वनाम हो, विशेषण हो या क्रिया हो। तो चलिए मैं आंसर रिलीज करता हूँ सभी में। देखिए मैं आपको एग्जाम्पल भी दे रहा हूँ, आप कोई भी एक विशेषण लीजिए। आपने लिया विशेषण मोटा, आपने विशेषण क्या लिया? मोटा। अब इसको एक वाक्य में प्रयोग करो, लड़का मोटा है। देखो लड़का मोटा है, लड़का शब्द पुल्लिंग। इसके बाद तुरंत लिंग परिवर्तित करिए, लड़की मोटा है, ऐसा बोलेंगे क्या? लड़की मोटा है ये बोलेंगे? नहीं बोलेंगे ना। तो लड़की मोटी है, तो देखो मोटा मोटी, पुल्लिंग स्त्रीलिंग, विशेषण का समझ में आ गया। चलो अब क्रिया की ओर लेते हैं, कोई भी क्रिया ले लें। हमने लिया क्रिया, लिया हमने क्या? खाया, खाना, यहाँ पर खाना क्रिया लिया। तो लड़का खाना खाया और लड़की खाना खाया, यही बोलेंगे क्या? नहीं, क्या बोलेंगे? लड़की खाना खाई, लड़के ने खाना खाया, लड़की ने, ठीक है, खाना खाया, लेकिन लड़की खाई और लड़का खाया, लड़की खाई लड़का खाया। अब हम सर्वनाम की ओर बढ़ते हैं, सर्वनाम की ओर बढ़ते हैं अपन। हमने बोला कोई भी वर्ड ले लो आप सर्वनाम के लिए, एक कोई भी सर्वनाम हम ले सकते हैं, कोई भी सर्वनाम, और इसको हमें प्रयोग करना है, वाक्य में प्रयोग करना है। ठीक है, तुमने पढ़ा, तुमने पढ़ा और तुम पढ़ी, तुम पढ़ी कि नहीं पढ़ी, पढ़ा और पढ़ी, तुम और तुमने। तो देखो यहाँ पर डायरेक्टली हम याद रखेंगे, चाहे क्रिया हो, विशेषण हो, सर्वनाम हो या संज्ञा हो, लिंग के कारण सभी के शब्द रूपों में परिवर्तन होता है। लिंग सभी के शब्द रूपों को बदल देता है। तो यहाँ पर आंसर्स होगा आपका सभी के लिए, चाहे सर्वनाम हो, संज्ञा हो, क्रिया हो। जी जी, वर्ड चेंज होगा, परिवर्तन होगा। तो पुल्लिंग के कारण, हमें लिंग के कारण बताना है, लिंग के कारण चेंजेस होगा, परिवर्तन होगा। चलिए अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा शब्द, निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? पुल्लिंग। ऑप्शंस हैं गाल, अंगूठा, नाक, कान। गाल, अंगूठा, नाक, कान।
प्राची जी आंसर दे रही हैं, वशिष्ठ जी, मीना सोनी जी नाक, अखिलेश जी आंसर दे रहे हैं गाल, सोहम जी आंसर दे रहे हैं नाक, देव साहू जी नाक आंसर दे रहे हैं, खुशबू जी नाक आंसर दे रही हैं, कुमार उपाध्याय जी नाक आंसर दे रहे हैं, सोनल जी आंसर दे रही हैं नाक, नाक स्त्रीलिंग है, रूपा जी बोल रही हैं, वैशाली जी नाक आंसर दे रही हैं, आदर्श जी नाक आंसर दे रहे हैं, शाहीन जी बोल रही हैं अंगूठा, एस जी गोस्वामी जी नाक आंसर दे रहे हैं, रविता जी, सोहम साहू जी नाक आंसर, रश्मि जी नाक आंसर दे रही हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर आंसर रिलीज करता हूँ। नाक स्त्रीलिंग शब्द है, नाक स्त्रीलिंग शब्द है। देखो पार्ट्स ऑफ बॉडी और कोई भी ऐसा वर्ड जहाँ पर आप क्लियर नहीं हैं, इनको आप एक वाक्य में प्रयोग करिए। किसी भी शब्द का आपसे जेंडर पूछा जाता है, आप तुरंत उस वाक्य को, उस शब्द को उठा करके वाक्य में प्रयोग कर दीजिए। जैसे आपसे पूछा गया, बोले समोसा पुल्लिंग है स्त्रीलिंग है, कैसे बता पाओगे? समझ रहे हैं ना? तो हम क्या बोलते हैं, समोसा खाया, यही बोलते हैं ना, खाया कि समोसा खाई, यही बोलते हैं। बोले दूध पिया कि दूध पी, दही खाया कि दही खाई। तो यहाँ पर आप वाक्य में प्रयोग कर दीजिए। जिस वर्ड का जेंडर, लिंग पूछा जाए आपसे, उस शब्द को किसी एक वाक्य में प्रयोग कर दीजिए और उस वाक्य की क्रिया को देखिए। यदि क्रिया पुल्लिंग रूप में आ रही है तो that means वो वर्ड क्या है, पुल्लिंग है। प्राची जी बोल रही हैं समोसा पुल्लिंग है। प्राची जी फुल्की पुल्लिंग है कि स्त्रीलिंग है? फुल्की जानते होंगे। पानीपुरी, पानीपुरी पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग है? प्राची जी बताएंगी। हाँ, समोसा खाया जाता है, तो यहाँ पर देखिए समोसा खाया वशिष्ठ जी, तो यहाँ पर आपने क्रिया यूज की ना, खाया, तो आप समझ जाइए कि जिस वर्ड का जेंडर पूछा जाए, लिंग पूछा जाए और यदि आपको नहीं मालूम है, देखो प्राची जी ने बता दिया फुल्की पानीपुरी स्त्रीलिंग है, मैंने पानीपुरी खाया, ये बोलते हैं नहीं, क्या बोलते हैं, पानीपुरी खाई, खाई इकारांत, इकारांत जी वही चीज़ है, अकारांत और इकारांत, उकारांत भी होता है, इनसे ही पहचानते हैं हम। वाक्य में प्रयोग करिए। अब देखो जो पानीपुरी लवर होंगे, जिनको पानीपुरी पसंद होगी, तुरंत बता देंगे पानीपुरी खाई, पानीपुरी खाया नहीं, यही बोलते हैं, स्त्रीलिंग है। तो वही है कि देखो कोई भी शब्द जो आपसे पूछा जाता है आपको नहीं समझ में आ रहा है, उसको वाक्य में प्रयोग कर दीजिए।
वाक्य में वाक्य में आप प्रयोग करेंगे, आपको आंसर्स मालूम चल जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? बेटा मैंने पूछा था पुल्लिंग नहीं है। अखिलेश जी मैंने पूछा था निम्न में से कौन सा शब्द पुल्लिंग नहीं है? पुल्लिंग नहीं है। जी अर्जुन सर बिल्कुल, फुल्की स्त्रीलिंग शब्द है। जी जी बिल्कुल, फुल्की खाई, पानी पूरी खाई। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? जातिवाचक संज्ञा नहीं है। निम्न में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? जातिवाचक। ऑप्शंस हैं फल, बालक, सुंदर, मनुष्य। फल, बालक, सुंदर, मनुष्य। निम्न में से कौन सा शब्द जातिवाचक संज्ञा नहीं है? ऑप्शन है फल, बालक, सुंदर, मनुष्य। प्राची ने आंसर दिया सुंदर। एस जी गोस्वामी जी आंसर दे रहे हैं फल। खुशबू जी, शुभम जी, मीना सोनी जी, रूपा जी, अखिलेश जी, देव साहू जी, सभी लोग आंसर दे रहे हैं सुंदर। यशवंत जी आंसर दे रहे हैं सुंदर। विनीता जी आंसर दे रही हैं सुंदर। कुमार उपाध्याय जी आंसर दे रहे हैं सुंदर। शुभम साहू जी आंसर दे रहे हैं सुंदर। सोनल जी आंसर दे रही हैं सुंदर। जी जी, खुशबू जी बोल रही हैं सुंदर विशेषण है। हाँ, यहाँ संज्ञा शब्द ही नहीं है तो जाति की तो बात ही अलग है। तो चलिए, सुंदर शब्द यहाँ पर जातिवाचक संज्ञा नहीं है। सुंदर, जिन्होंने सुंदर आंसर दिया है सभी का सही आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने। जी अर्जुन सर बिल्कुल सही आंसर। अर्जुन सर भी कंटिन्यूअस आंसर दे रहे हैं। Arjun sir home science college में अपनी सेवाएं देते हैं। जी सुंदर। अमन जी, वशिष्ठ जी, सोनम जी, शुभम जी, अंकिता जी, देव जी, रश्मि जी, सुंदर, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने। गुरु शब्द का बहुवचन है। गुरु शब्द का बहुवचन है। गुरु, गुरु शब्द का बहुवचन है। ऑप्शंस हैं गुरुओं, गुरुओं, गुरुजनों, गुरुओं, गुरुजनों, गुरुजन।
इनमें से कोई नहीं। गुरु शब्द का बहुवचन शब्द है गुरुओं, गुरुजनों, गुरुजन और डी ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। वशिष्ठ जी का आंसर आ रहा है गुरुजन। एस जी गोस्वामी, रूपा जी आंसर दे रहे हैं गुरुजन। प्राची जी आंसर दे रही हैं गुरुजनों। शुभम जी आंसर दे रहे हैं गुरुजनों। मीना सोनी जी आंसर दे रही हैं गुरुजन। खुशबू जी आंसर दे रही हैं गुरुजन। वैशाली जी आंसर दे रही हैं गुरुजन। अखिलेश जी, यशवंत सागर जी, शुभम, अखिलेश जी, यशवंत सागर जी गुरुजन। शुभम जी आंसर दे रहे हैं गुरुओं। कुमार उपाध्याय गुरुजन आंसर दे रहे हैं। सोनम जी गुरुजन। रोडमल जी आंसर दे रहे हैं गुरुजनों। वैशाली जी गुरुजन। अर्जुन सर गुरुजन आंसर दे रहे हैं। देव जी आंसर दे रहे हैं गुरुओं। सोनम जी आंसर दे रहे हैं गुरुजन। आदर्श जी बोल रहे हैं कोई नहीं। खुशबू जी गुरुजनों। चलिए मैं आंसर रिलीज करता हूँ। गुरुजन इज करेक्ट आंसर. गुरुजन। देखिए बहुत से ऐसे वर्ड होते हैं, जैसे कोई आपसे पूछता है शिक्षक, तो शिक्षक में शिक्षकगण, छात्र में छात्रगण, व्यापारी में व्यापारीगण, नेता में नेतागण, ऐसे शब्द जोड़ करके यहाँ पर बहुवचन बनाए जाते हैं। यहाँ पर वही चीज़ छात्र छात्रगण होता, गुरु तो यहाँ पर गुरुजन, गुरुजनों नहीं बोलेंगे, गुरुजन, गुरुजन। गुरु शब्द का बहुवचन शब्द है गुरुजन, तो जिन्होंने गुरुजन आंसर दिया है बिल्कुल सही आंसर है, गुरुजन करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने। निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है। निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है, स्त्रीलिंग शब्द है। निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है। जी प्राची जी, शानदार क्वेश्चंस, बिल्कुल अच्छा क्वेश्चंस था, कंफ्यूजिंग वाला। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है। ऑप्शंस हैं प्यार, शैतानी, नेत्र, शरीर। प्यार, शैतानी, नेत्र, शरीर। निम्न में से स्त्रीलिंग शब्द है प्यार, शैतानी, नेत्र, शरीर। प्राची जी ने आंसर दिया शैतानी। आदर्श जी शैतानी आंसर दे रहे हैं। वशिष्ठ जी शैतानी, रूपा जी नेत्र।
एस जी आई गोस्वामी जी सैतानी, मीना सोनी जी सैतानी, वैशाली सोंडिया जी सैतानी, यशवंत सागर जी सैतानी आंसर दे रहे हैं, वैशाली जी, देव शाहू जी, शुभम कश्यप जी सैतानी आंसर दे रहे हैं, अखिलेश झारिया जी आंसर दे रहे हैं नेत्र, खुशबू जी सैतानी, अखिलेश झारिया नेत्र आंसर दे रहे हैं, शाहीन जी नेत्र आंसर दे रही हैं, देव शाहू जी सैतानी आंसर दे रहे हैं। चलिए मैं आंसर रिलीज करता हूँ। यहाँ पर सैतानी शब्द स्त्रीलिंग शब्द है, सैतानी नेत्र नहीं है, बोलते हैं ना नेत्र जो आपका वर्ड है, आंख शब्द बोलेंगे तो वो क्या है, आंख स्त्रीलिंग होगा, लेकिन नेत्र शब्द स्त्रीलिंग नहीं है, नेत्र पुल्लिंग है। जी अर्जुन सर सैतानी, देव कुमार लोधी जी सैतानी, सही आंसर है। प्यार शब्द पुल्लिंग है, शरीर शब्द पुल्लिंग है, नेत्र शब्द पुल्लिंग है, सैतानी शब्द स्त्रीलिंग शब्द है। तो सैतानी जिन्होंने आंसर दिया है बिल्कुल करेक्ट आंसर। हाँ, आंख स्त्रीलिंग है लेकिन नेत्र पुल्लिंग है। रूपा जी प्यार शब्द को वाक्य में प्रयोग कीजिए, ठीक है, बोलते हैं ना प्यार हुआ, हुई नहीं बोलते हैं, हुआ, ठीक है। शैतानी की, शैतानी किया नहीं, उसने शैतानी किया ये नहीं बोलेंगे, उसने शैतानी की। नेत्र खुला है, खुली है नहीं, नेत्र खुली है नहीं बोलते, नेत्र खुला है। शरीर, शरीर वर्ड भी आपका पुल्लिंग शब्द है। शरीर त्याग दिया, त्याग दी नहीं, उसने शरीर त्याग दिया, दिया, शरीर त्याग दी नहीं। वाक्य में प्रयोग करिए, आपको समझ में आ जाएगा। उसने शैतानी की, शैतानी की ये बोलेंगे, उसने शैतानी किया ये बोलेंगे, की मतलब इकारांत यानी स्त्रीलिंग। वाक्य में प्रयोग करिए, आपको अपने आप आंसर मिल जाएगा। मैंने क्या बोला है, कोई भी ऐसा शब्द जो आपको नहीं समझ में आता है कि इसमें कौन सा लिंग है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, आपको उस वाक्य को, उस शब्द को वाक्य में प्रयोग करना है और उसकी क्रिया को देखना है। क्रिया यदि इकारांत आती है मतलब वो स्त्रीलिंग है, और क्रिया यदि अकारांत आती है, हम्म, नेत्र होते हैं और आंख होती है, बिल्कुल सही बोल रहे हैं। नेत्र खुला है, आंख खुली है, ऐसे लगा लीजिए। हम्म, तीसरी आंख खुल गई और तीसरा नेत्र खुल गया। चक्षु खुल गए बेटा, चक्षु भी पुल्लिंग है अमन जी, चक्षु पुल्लिंग है, चक्षु पुल्लिंग शब्द है। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
निम्न में से कौन सा शब्द विकारी शब्द है? निम्न में से कौन सा शब्द विकारी शब्द है? निम्न में से कौन सा शब्द विकारी शब्द है? ऑप्शंस हैं हाथी, यहाँ, इधर, उधर। निम्न में से कौन सा शब्द विकारी शब्द है? हाथी, यहाँ, इधर, उधर। Answer fast please. Prachi ji ने आंसर दिया हाथी। यशवंत सागर जी आंसर दे रहे हैं हाथी। नितेश सोनी जी आंसर दे रहे हैं हाथी। आदर्श जी का हाथी आंसर आ रहा है। मीना सोनी जी, अखिलेश आर्या जी, अमन विश्वकर्मा जी, रूपा जी, सभी के आंसर हाथी आ रहे हैं। वैशाली सोंढिया जी, अखिलेश जी हाथी आंसर दे रहे हैं। देव शाहू जी हाथी आंसर दे रहे हैं। खुशबू जी, वशिष्ठ जी हाथी हाथी, सभी हाथी हाथी चिल्ला रहे हैं। बिल्कुल सही आंसर है, हाथी शब्द विकारी शब्द है। आप इसे परिवर्तित करेंगे लिंग के आधार पर तो हाथी का जो आपका स्त्रीलिंग होता है हथनी होता है, मालूम होगा सभी को। हाथिन भी बोल सकते हैं, वैसे एक्चुअल में हथनी बोलते हैं। तो यहाँ पर जो शब्द परिवर्तित हो जाएं, जिनमें विकार आ जाए, वो विकारी शब्द होते हैं। बाकी यहाँ इधर उधर ये सब आपके अविकारी शब्द हैं, ये परिवर्तित नहीं होते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, प्रियतम, प्रियतम जी अर्जुन सर, प्रीवियस क्वेश्चन का आंसर हाथी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, प्रियतम शब्द का, प्रियतम शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है। प्रियतम शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है। प्रियतम, प्रियतम शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है। ऑप्शंस हैं प्रिय, प्रिय, बी ऑप्शन है प्रिया, सी ऑप्शन है प्रियम, प्रियम, ए ऑप्शन है प्रिय, बी ऑप्शन है प्रिया, सी ऑप्शन है प्रियम और डी ऑप्शन है प्रियतमा। खुशबू जी ने आंसर दिया है प्रियतमा। आदर्श मिश्रा जी आंसर दे रहे हैं प्रिय। अच्छा, आदर्श जी ने गाना सुन लिया होगा है।
सॉन्ग सुना होगा इसलिए प्रिय बोल रहे हैं। रूपा जी प्रियतमा, शुभम साहू जी प्रियतमा, एस जी गोस्वामी जी, यशवंत सागर जी, अमन जी, प्राची जी, मीना सोनी जी, सोनम जी, सभी लोग आंसर दे रही हैं। वैशाली जी प्रियतमा, सभी के आंसर प्रियतमा। अखिलेश आर्य जी प्रियतमा, देव साहू जी आंसर दे रहे हैं प्रियतमा, अखिलेश जी प्रियतमा, नारायण सिंह जी प्रियतमा आंसर दे रहे हैं, सोनल मंसूरी जी आंसर दे रही हैं प्रियतमा, शुभम कश्यप जी आंसर दे रहे हैं प्रियतमा, वैशाली शुंडिया जी आंसर दे रही हैं प्रियतमा, कुमार उपाध्याय जी आंसर दे रहे हैं प्रियतमा, शाहीन जी का आंसर आ रहा है प्रियतमा, फिल्म में सुना है प्रियतमा, रूपा जी बोल रही हैं फिल्म में सुना है प्रियतमा, प्रिय भी सुना होगा रूपा जी, प्रिया भी सुना होगा। आदर्श जी ने आंसर चेंज कर लिया, आप समझ गए। प्रियतमा, रश्मि जी प्रियतमा, सभी लोग, अंजलि जी, अर्जुन सर जी, वशिष्ठ जी, कीर्ति जी, रविता जी, सभी लोग आंसर दे रहे हैं प्रियतमा। खुशबू जी बोल रही हैं राम जी बोलते हैं सीता जी को, क्या बोलते हैं? प्रिय बोलते हैं कि प्रियतमा बोलते हैं? प्रिय लड़का लड़की दोनों यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, प्रिय दोनों यूज़ कर सकते हैं। प्राची जी बोल रही हैं प्रिय लड़का लड़की दोनों यूज़ कर सकते हैं। हाँ सही बात है, प्रिय। ओके, तो यहाँ पर प्रियतमा करेक्ट आंसर है, सही आंसर है प्रियतमा। प्रियतमा जो भी आंसर दे रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है। प्रियतम शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है प्रियतमा। प्रिय नहीं होगा, प्रिया नहीं होगा, प्रियम नहीं होगा, प्रियतमा होगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने, गीदड़, गीदड़, गीदड़ जानते हैं ना? गीदड़, हाँ खुशबू जी, राम जी सीता जी को प्रिय बोला करते हैं, बिल्कुल सही बोलते हैं आप, सही बोल रहे हैं, प्रिय बोलते हैं, लेकिन यहाँ पर प्रियतम शब्द का स्त्रीलिंग प्रियतमा होगा। अगला क्वेश्चन, गीदड़ शब्द का, गीदड़, गीदड़ शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है, गीदड़ शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है। ऑप्शंस हैं गीदड़िन, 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 बी ऑप्शन है गीदड़नी, गीदड़नी, सी ऑप्शन है गीदड़ी और डी ऑप्शन है गीदड़िया। गीदड़ शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है गीदड़िन, गीदड़नी, गीदड़ी, गीदड़िया। बेटा अखिलेश जी, ये सोशल प्लेटफॉर्म है, मैं आपको, ये मेरी लास्ट वार्निंग है, अदरवाइज़ मैं आपको यहाँ पर, यहाँ से मैं टर्मिनेट कर दूंगा, ठीक है। तो जो एक्चुअल में मैं बोल रहा हूँ, मैं एक्सप्लेन कर रहा हूँ, तो उन पर ध्यान दें आप। प्राची जी आंसर दे रही हैं गिदड़नी, नितेश सोनी जी गीदड़नी, देव साहू जी गीदड़नी, नारायण सिंह जी आंसर दे रहे हैं गीदड़ी, अंजलि जी गीदड़नी, यशवंत सागर जी गीदड़ी आंसर दे रहे हैं, खुशबू जी गीदड़ी आंसर दे रहे हैं, साहिन जी गीदड़नी बोल रही हैं, सोनल जी गीदड़नी बोल रही हैं, कुमार उपाध्याय जी गीदड़िन बोल रहे हैं, शुभम कश्यप जी गीदड़ी, वैशाली जी आंसर दे रही हैं गीदड़नी, आयुष जी आंसर दे रहे हैं गीदड़नी, अमन जी गीदड़नी आंसर दे रहे हैं। चलिए तो मैं यहाँ पर बिल्कुल क्लियर करता हूँ आंसर। गीदड़ शब्द का सही, गीदड़ शब्द का सही स्त्रीलिंग शब्द है गीदड़ी। जी अर्जुन सर बिल्कुल सही आंसर है आपका। मीना जी बिल्कुल सही आंसर है। सोनम जी सही आंसर है। सोनम जी का नहीं है, गीदड़नी बोल रही हैं। गीदड़ी सही आंसर है। गीदड़ शब्द पुल्लिंग शब्द है और गीदड़ शब्द का सही स्त्रीलिंग शब्द है गीदड़ी। गीदड़ी बिल्कुल याद रखेंगे, गीदड़ी सही शब्द है। गीदड़, और इसमें ई लगा देंगे हम, बड़ी लगा करके, जैसे लड़का तो लड़की बनाते हैं। गीदड़ी, गीदड़ी सही आंसर है। तो जिन्होंने गीदड़ी सी ऑप्शन को चुना है, सी ऑप्शन चुना हुआ है, बिल्कुल करेक्ट आंसर है जी। आदर्श जी बिल्कुल सही आंसर, गीदड़ी सही आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने। जी वैशाली जी सी आंसर सही आंसर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, एक ये वाक्य है, एक सेंटेंस है, एक सेंटेंस बोल रहा हूं। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, संस्कृत में बोलते हैं वृक्षात पत्राणि पतंती, ये संस्कृत में बोलते हैं, अपन हिंदी में बोल रहे हैं। संस्कृत में तो आप लोगों ने बहुत सारे श्लोक पढ़े होंगे, इसलिए तो बोला जाता है। आज भी वो श्लोक जो चलता था पहले, आज भी वो बहुत पॉपुलर है, क्योंकि हम इस उसकी महत्ता को नहीं समझ पाते। एक श्लोक आपने सुना होगा संस्कृत में, पुस्तकस्था तुया विद्या पर हस्तगतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने नाशा विद्या ना तद्धनम। ये श्लोक पढ़ा होगा और इसकी महत्ता को यदि आप बचपन में समझ गए होते, इसकी महत्ता को यदि आप बचपन में समझ गए होते, ठीक है, इसकी मीनिंग को तो आप सभी लोग जानते होंगे। पुस्तकस्था तुया विद्या परहस्तगतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने नाशा विद्या न तद्धनम। पुस्तक में लिखी हुई विद्या और दूसरों के हाथ में दिया हुआ धन अपना नहीं होता। क्यों? समय पड़ने पर ना पुस्तकों में लिखी हुई विद्या काम आती है और ना दूसरे के हाथ में दिया हुआ धन काम आता है। इसलिए हमें पढ़ना पड़ता है कि नहीं तो एग्जाम में बैठ जाएंगे, पता है कि उस बुक में सब कुछ लिखा हुआ है, लेकिन यदि हमें पता नहीं है, लिखा है ये जानते हैं हम, पुस्तकस्था तुया विद्या, वही बात है कि लिखा है जानते हैं, लेकिन क्या लिखा है नहीं जानते। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ये एक वाक्य है, इस वाक्य में कौन सा कारक है? वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, इस वाक्य में कौन सा कारक है? कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक।
कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक। प्राची जी का आंसर आ चुका है अपादान कारक। रितेश सोनी जी आंसर दे रहे हैं अपादान कारक। रूपा जी अपादान कारक आंसर दे रही हैं। एस जी गोस्वामी जी आंसर दे रहे हैं अपादान। प्राची जी ने आंसर दिया अपादान। यशवंत सागर जी अपादान कारक बोल रहे हैं। मीना सोनी जी अपादान आंसर दे रही हैं। शाहीन जी आंसर दे रही हैं अपादान। वृक्षात पत्राणि पतंती, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, अलग होने का भाव है। जी बिल्कुल। तो देखिए यहाँ पर मैं आंसर रिलीज करता हूँ, अपादान कारक बिल्कुल करेक्ट है। देखिए कारक के आठ भेद होते हैं, कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण और संबोधन। और यहाँ पर हम संबंधित कारक के चिन्ह, जिनको हम विभक्ति या परसर्ग के नाम से जानते हैं, जिनको हम विभक्ति या परसर्ग के नाम से भी जानते हैं, उनके द्वारा पहचानते हैं। यहाँ पर देखिए से चिन्ह है, से करण में भी होता है, अपादान में, लेकिन यहाँ पर अलग होने का भाव है। पत्ते गिरते हैं, गिरना मतलब वृक्ष से अलग हो रहे हैं, से अलग। बालक छत से गिरा, व्यक्ति घोड़े से गिरा, वह रास्ते से भटका, से भटका, भटका मतलब रास्ते से अलग हुआ। तो यहाँ पर जहाँ पर अलग होने का भाव हो और से हो, से चिन्ह हो, अपादान कारक। तो अपादान कारक बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जिन्होंने अपादान आंसर दिया है सभी के सही आंसर। अर्जुन सर, दिव्या जी, शुभम जी, सोनम जी, सभी के सही आंसर हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने। सूर्य शब्द का सूर्य, सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है। सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है सूर्याणी, सूर्या, सूर्याई, सूर्याणी, सूर्या, सूर्याई, सूर्यो। सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग शब्द है। ऑप्शंस हैं सूर्याणी, सूर्या, सूर्याई, सूर्याई और डी ऑप्शन है सूर्यो। वशिष्ठ जी ने आंसर दिया हुआ है सूर्या। वशिष्ठ जी का आंसर आ रहा है सूर्या। आदर्श जी आंसर दे रहे हैं सूर्या। प्राची जी आंसर दे रहे हैं सूर्याणी। खुशबू जी आंसर दे रही हैं सूर्याणी। नितेश जी आंसर दे रहे हैं सूर्या। अखिलेश झारिया जी आंसर दे रहे हैं सूर्याणी। रूपा जी आंसर दे रही हैं सूर्याई। सोनल जी आंसर दे रहे हैं सूर्याणी। आयुष खरे जी आंसर दे रहे हैं सूर्याणी। खुशबू जी आंसर दे रही हैं सूर्याणी। सोहम जी आंसर दे रहे हैं सूर्या।
अमन जी सूर्या, साहिन जी सूर्याणी, रूपा जी सूर्याणी, रविता जी आंसर दे रही हैं सूर्या, कीर्ति हरिया जी आंसर दे रही हैं सूर्याणी, मीना सोनी जी का आंसर आ रहा है सूर्या, वैशाली जी आंसर दे रही हैं सूर्याणी, दिव्या जी आंसर दे रही हैं सूर्याणी, कुमार जी का आंसर आ रहा है सूर्या, देव साहू जी सूर्याणी। चलिए मैं आंसर रिलीज करता हूँ। Surya is correct answer. सूर्य शब्द का स्त्रीलिंग शब्द सूर्या होता है, सूर्या। बी आंसर जो बी ऑप्शन है is correct answer, Surya, Surya, Surya. No Surya pulling इस सूर्या तो पुल्लिंग है, नो सूर्या पुल्लिंग नहीं है बेटा, सूर्या स्त्रीलिंग शब्द है, सूर्य शब्द पुल्लिंग है। सूर्य शब्द, सूर्य जो यहाँ सन की बात हो रही है, इस संबंध में सूर्या शब्द, सूर्याणी कोई शब्द ही नहीं है, सूर्याई और सूर्यो कोई शब्द ही नहीं है। सूर्य शब्द का, सूर्य शब्द पुल्लिंग शब्द है। हम बोलते हैं क्या, सूर्य निकलती है, सूर्य निकलता है, ठीक है, और सूर्या शब्द स्त्रीलिंग शब्द है। अब यहाँ पर देखो नेम में कि लड़का लड़की के नेम में कई जगह पर आपने देखा होगा सूर्या लड़के का भी नाम होता है और सूर्या लड़की का भी नाम होता है। तो इस आधार पर शायद प्राची जी को कंफ्यूजन हो रहा है कि सूर्या शब्द पुल्लिंग है, लड़के का नाम भी सूर्या और लड़की का नाम भी सूर्या, लेकिन सूर्य शब्द के बिहाफ में उसका स्त्रीलिंग शब्द सूर्या है। Surya is correct answer. चलिए अगला क्वेश्चन, लिंग की दृष्टि से दही शब्द है। दही, दही खाते हैं ना अपन, दही। लिंग की दृष्टि से दही शब्द है, जो दही हम खाते हैं, कर्ड खाते हैं, दही खाते हैं, लिंग की दृष्टि से दही शब्द है स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसक लिंग, उभयलिंग। स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसक लिंग, उभयलिंग। बेटा यहाँ वाक्य नहीं बनाना है, यहाँ तो डायरेक्टली सूर्य के लिए सूर्या है, वाक्य उनके लिए बनाए जाते हैं। जैसे अब दही शब्द आ गया, इनके लिए बनाओ, क्योंकि इनके लिए परिभाषित शब्द नहीं है। सोनल जी बोल रही हैं स्त्रीलिंग, प्राची जी बोल रही हैं पुल्लिंग, रूपा जी पुल्लिंग, आदर्श जी पुल्लिंग, खुशबू जी पुल्लिंग, गोस्वामी जी पुल्लिंग, मीना सोनी जी पुल्लिंग, यशवंत जी पुल्लिंग, शुभम जी पुल्लिंग, अर्जुन सर पुल्लिंग। रूपा जी बोल रही हैं दही खाया जाता है। अब रूपा जी वाक्य में प्रयोग कर रही होंगी, रूपा जी बोल रही होंगी रूपा ने दही खाई, रूपा ने दही खाई नहीं, रूपा ने दही खाया, यही लिखा है आपने, रूपा ने जी ने लिखा हुआ है दही खाया जाता है, दही बहुत खट्टा है। नहीं प्राची जी बोल दीजिए ना, दही बहुत खट्टी है। अमन जी बोल रहे हैं पुल्लिंग, दिव्या जी पुल्लिंग, वैशाली जी पुल्लिंग। चलिए दही शब्द पुल्लिंग शब्द है, वाक्य में प्रयोग करेंगे मैंने दही खाया, ये नहीं बोलेंगे मैंने दही खाई, खाया, खाया मतलब अकारांत, और अकारांत मतलब यहाँ पर ठीक है आपका पुल्लिंग, मैंने दही खाया, तो यहाँ पर दही शब्द पुल्लिंग शब्द है।
ठीक है, तो देखिए आज का सेशन संज्ञा, लिंग, वचन, कारक इस टॉपिक पर बेस्ड था हिंदी क्वेश्चंस में, और आई होप सभी को क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो ऑलमोस्ट पूछे जाते हैं। इतने क्वेश्चन सफिशियंट नहीं हैं, आपको और भी प्रैक्टिस करनी है एज इट इज़, जैसे मैं बिल्कुल आपको बताता हूँ सभी को ऐसे ही क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। कल का जो टॉपिक होगा सर्वनाम, आपको बताया था मैंने, कल का जो टॉपिक होगा सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और क्रिया विशेषण, ये चार टॉपिक रहेंगे। सर्वनाम पर बेस्ड क्वेश्चंस होंगे, विशेषण पर बेस्ड होंगे, क्रिया पर बेस्ड होंगे और क्रिया विशेषण पर। ये कल के टॉपिक होंगे अपने क्वेश्चंस के लिए। आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चंस। जी वैशाली जी, वैशाली जी ने वाक्य दिया हुआ है, मैंने दही खाया। जी जी, आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन है, नेत्री शब्द का पुल्लिंग है। नेत्री, दही खट्टी होती है? नहीं वशिष्ठ जी, दही खट्टा होता है। कौन बोलता है आपसे? किस एरिया से आप बिलोंग करते हैं? मैंने दही खाया, दही खट्टा होता है, दही खट्टी होती है नहीं बोलेंगे। वशिष्ठ जी गलत है वो आंसर, दही खट्टा होता है, दही खट्टी नहीं होती है। चलिए आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चंस, नेत्री शब्द का पुल्लिंग है। ऑप्शंस हैं नेता, नेतिन, नेताइन, नेतागण। नेता, नेतिन, नेताइन, नेतागण। नारायण नारायण सिंह जी ने आंसर दिया हुआ है नेता। बेटा दही जमाई नहीं जाती है, दही जमाया जाता है, दही तो जमाई जाती है। वशिष्ठ जी आपकी हिंदी में प्रॉब्लम कुछ अलग प्रकार से है, दही जमाई जाती नहीं, दही जमाया जाता है, दही जमाया जाता है, दही जमाई जाती नहीं बोलेंगे। खुशबू जी आंसर दे रही हैं नेता, यशवंत सागर जी नेता, आदर्श जी आंसर दे रहे हैं नेता, रूपा जी नेता, सोनल जी नेता। तो चलिए यहाँ पर मैं आंसर रिलीज करता हूँ। नेता शब्द जो आपका है पुल्लिंग शब्द है और नेता शब्द का स्त्रीलिंग नेत्री होता है, तो नेत्री शब्द जो कि स्त्रीलिंग शब्द है इसका पुल्लिंग शब्द होगा नेत्रा। ठीक है, यहाँ पर नेता। अच्छा आप सतना से हैं, लेकिन तब भी वहाँ पर ऐसा नहीं बोलते हैं सतना में, सतना में ही बोलते हैं दही जमाया जाता है, दही जमाई जाती है नहीं है। हाँ यदि वहाँ के क्षेत्रीय लोग बोलते हो कुछ तो वो एक वो अलग बात है। जी जी जी, रूपा जी ने एग्जाम्पल दिया अभिनेता अभिनेत्री। जी नेता और नेत्री, नेता शब्द पुल्लिंग शब्द है और नेत्री शब्द स्त्रीलिंग शब्द है। जी वैशाली जी, मीना जी, दिव्या जी, सोहम कश्यप जी, बिल्कुल सही आंसर सभी का। तो देखिए जो भी लाइव सेशन अटेंड करते हैं, आई होप मैं सबसे ये उम्मीद करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को बताएँ, एकेडमिक हो या अनएकेडमिक हो, आपके फ्रेंड हो, जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स एस्पिरेंट्स हों उनको बताएं, और ज़्यादा से ज़्यादा जो आपके ग्रुप्स हों फ्रेंड्स वगैरह के, बिल्कुल शेयर करें। शेयर करने में कुछ नहीं जा रहा है, यदि जा रहा हो तो मत कीजिएगा, कोई इशू नहीं है, ठीक है। शेयर करने में यदि प्रॉब्लम हो तो नहीं करिएगा, बाकी शेयर कर सकते हैं, ताकि मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़ें, चाहे वो एकेडमिक हो या अनएकेडमिक हो। इस प्लेटफॉर्म पर बहुत से लोग आएँ, ठीक है। तो आज का सेशन यहीं पर एंड करते हैं। कल का सेशन जो हिंदी का होगा उसमें टॉपिक होंगे सर्वनाम, विशेषण, क्रिया और क्रिया विशेषण, इन चार टॉपिक पर क्वेश्चंस होंगे। ओके, जय हिंद।